So hey my friends, welcome. So आज के इस वीडियो में देखिए एक बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है यहाँ पर और इन्हें हैंडल किया है Akshat Jain, जिन्होंने सेकंड रैंक हासिल की थी करीब 2018 में। तो हम उनके आंसर बुकलेट से सारी चीज़ें सीख रहे हैं और उन्होंने किस तरीके से इस क्वेश्चन को हैंडल किया वो देखेंगे। और दूसरी चीज़, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपको इंग्लिश सीखने का यहाँ पे मौका मिलेगा, नहीं भी कर रहे तो भी आपको थोड़ी बहुत इंग्लिश यहाँ पर समझाई जाएगी। और दूसरी बात, आपको आंसर किस तरीके से लिखना है कोई भी क्वेश्चन का, किस तरीके से इंट्रोडक्शन, बॉडी, कंक्लूजन, सारी चीज़ें आपको इसमें मतलब समझ में आ जाएंगी ऑटोमेटिकली कि कोई आंसर कैसा लिखा जाता है। और दूसरी बात, अगर आपको ये समझ में नहीं आता कि क्वेश्चन की शुरुआत कैसी करें, आंसर कैसा लिखे, तो वो भी चीज़ इसमें डील होगी। और देखिए, अगर आपको सच में सारे वीडियो पसंद आ रहे हो तो आपको पता है लाइक करना है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। The location of iron and steel industry depends on a multitude of factors. देखिए, द लोकेशन यानी जगह की बात हो रही है यहाँ पे, ऑफ किसकी, आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री की जगह की, मतलब ये इंडस्ट्री हम कहाँ डालेंगे उस जगह की बात हो रही है। क्या पे डिपेंड्स होता है, क्या पे निर्भर करता है, डिपेंड्स ऑन एक फ्रेजल वर्ब है, समझिए कि I depend on my family, मैं मेरे फैमिली पर अभी निर्भर हूँ। तो ये the location of iron and steel industry यानी आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री की जगह जहाँ पे फैक्ट्री डालनी है, इंडस्ट्री डालनी है, वो क्या पे निर्भर करती है, निर्भर करती है, डिपेंड्स। देखिए फर्स्ट फॉर्म है, हम पढ़े थे कि वर्ब वन होता है डिपेंड ऑन और वर्ब फाइव होता है डिपेंड्स ऑन, जिसे हम थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ लगाते हैं, वो हम पढ़ चुके हैं। ओके, तो वो भी देख सकते हैं। Depends on multitude of factors, मतलब बहुत सारे फैक्टर्स पर, बहुत सारे कारणों पर, वजहों पर। अब यहाँ पे कारणों पर, वजह पे यहाँ पे कारकों पर लिखा हुआ, मतलब कि बहुत सारे फैक्टर्स पे, जैसे आपको कोई, जैसे आपको कोई कंपनी डालना है तो वहाँ पे सारी चीज़ें देखोगे कि वहाँ पे कस्टमर्स आपके पास आएगी या नहीं, चीज़ें खरीदी जाएगी या नहीं, लोकेशन कैसी होगी, इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा होगा, तो वो मल्टीट्यूड ऑफ फैक्टर्स आप देखते हैं। ओके, सो उसी को हम मल्टीट्यूड मल्टीट्यूड ऑफ फैक्टर्स यानी बहुत सारे आप उसके तरीके देखेंगे, बहुत सारे आप रास्तों देखेंगे किस तरीके से आप पैसे कमा सकते हैं वहाँ से, क्या आपको वहाँ पे प्रॉफिट होगा या नहीं, वो सारे फैक्टर्स में ही आएगा। Okay, so discuss with examples, तो आपको डिस्कस करना है। ओके, गुफ्तगू करो, लिखो, डिस्कस करो विद एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के साथ। Also account for the gradual shift of the industry towards coastal regions over time. और हमें क्या करना है इसका भी हिसाब देना है, account for, okay, also account for, ये भी एक तरह का फ्रेजल वो भी है। फॉर द ग्रेजुअल शिफ्ट यानी धीमे धीमे, ओके, आहिस्ता आहिस्ता से कैसा शिफ्ट हुआ of the industry towards coastal region, किस तरीके से ये जो इंडस्ट्रीज है वो कोस्टल रीजन की तरफ बढ़ने लगे ओवर टाइम यानी वक्त के साथ। ये भी हमें क्या करना है उसका भी हिसाब, मतलब एक तरह से लिखना है, उसके बारे में बताना है। सो देखिए, the iron and steel industry, the iron and steel industry is dependent on the following factors for its location. Okay, so the iron and, ये एक कोई एक कोई मान रहे हैं कि ये हमारा सब्जेक्ट हो गया, हमने पढ़े थे कि वो डिपेंडेंट है, तो हम कैसा लिखेंगे, ही इज डिपेंडेंट, राइट, तो ऑन हिज फैमिली, वो उसके फैमिली पर डिपेंडेंट है। तो इसी तरीके से आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री किस पर डिपेंडेंट है, ऑन द फॉलोइंग फैक्टर्स, मतलब ये जो फॉलोइंग हम लिखते हैं तो ये इसके लिए, मतलब आने वाले जो भी चीज़ें उसे हम फॉलोइंग फैक्टर्स, फॉलोइंग कारकों पर, फॉलोइंग कारणों पर, जो भी आप टाइप पर जो भी बोलना चाहे, ओके, फॉर इट्स लोकेशन, इसके लोकेशन के लिए। अभी इट्स क्यों आया हमने ये भी देखा, इट्स लोकेशन यानी इसकी ही बात कर रहे हैं हम, स्टील एंड आयरन इंडस्ट्री की। तो ये छोटा सा क्या है, हमने छोटा सा मतलब इंट्रोडक्शन, यानी ये हम इसके बारे में बता रहे हैं कि ऐसा ऐसा होने वाला है। सो देखिए उसके बाद है अब किस तरीके से इसको हैंडल किया गया वो देख लेते हैं। Availability of raw material, okay raw material यहाँ पे क्या मायने है, रॉ के मायने होता है यहाँ पर कि जो कच्चा माल है उसकी अवेलेबिलिटी वहाँ पर कितनी है, क्या आपको आसानी से सारी चीज़ें मिलेगी या नहीं, वो वाली चीज़। देखिए the integrated okay steel plants are located either near coal reserves और आयरन रिजर्व्स। देखिए आप द इंटीग्रेटेड स्टील प्लांट्स यानी जो भी आ, मतलब इंटीग्रेटेड क्या होता है, मिला हुआ जुड़ा हुआ वैसे वाले एक और टर्म है। आर लोकेटेड, कहाँ पर लोकेटेड होती है स्टील प्लांट्स, आइदर मतलब आ, या तो नियर यानी आ, पास किसके कोल रिजर्व के या फिर आयरन रिजर्व की। ये आइदर और हम पढ़ चुके हैं, यू आर आइदर जैसे हम पढ़ते हैं, या यू आर यानी आप हो, आइदर अ टीचर और अ स्टूडेंट, या तो आप क्या हो स्टूडेंट हो या फिर आ, क्या बोलेंगे टीचर हो, इस तरीके से। तो यहाँ पे क्या है, आर लोकेटेड आइदर नियर मतलब पास में या तो कोल रिजर्व के होंगे या फिर आयरन रिजर्व की होगी, integrated steel plants. Okay so जैसे यहाँ पे राउरकेला या बोकारो और टिस्को वगैरह का एग्जाम्पल दिया गया है। फिर इसके आगे देखते हैं हम, तो यहाँ पे ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज, अब ये पॉइंट आप याद भी रख सकते हो कि, कि आप किस तरीके से स्टील और आयरन इंडस्ट्री को क्वेश्चन आएगा नहीं आएगा वो तो हमें नहीं पता, लेकिन फिर भी को एक नॉलेज होना चाहिए, जनरल नॉलेज, उसी को पकड़ लेते हैं हम। ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज भी होना चाहिए, roadways, real rail networks and port proximity. Roadways यानी मतलब आप अगर कोई कंपनी खोले तो वहाँ से आपको कोई शिफ्ट करना है ट्रक के जरिए तो वो रोड भी होनी चाहिए, रेल नेटवर्क्स भी होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि मतलब कहीं ऐसी जगह डाल दी जहाँ से रेल जा ही नहीं सकती। अगर ज़्यादा वो मतलब ज़्यादा हेवी माल है वगैरह है, मटेरियल है, तो आप कैसे पहुँचाओगे, तो रेल नेटवर्क ज़रूरी है वहाँ पे। पोर्ट प्रॉक्सिमिटी यानी पोर्ट क्या है आपको पता है, समंदर के पास के जो भी एरिया होती है जिसे हम बंदरगाह बोलते हैं I guess इन हिंदी में। सो प्रॉक्सिमिटी, ये प्रॉक्सिमिटी यानी उसके नज़दीक था, नज़दीक होना चाहिए पोर्ट के, वो भी है। जैसे Vizag steel plant in is a port based plant, okay is a port, तो ये एक नाम दिया गया है, ये भी पोर्ट बेस्ड एक प्लांट है, तो इस तरीके से लिखा है। फिर देखिए उसके बाद है presence of cheap abundant labour. Presence of यानी प्रेजेंस ऑफ यानी आ, मतलब सस्ते, अबेंडेंट यानी बहुत ज़्यादा, लेबर यानी मजदूरों की प्रेजेंस होना चाहिए और मौजूदगी होना चाहिए। जैसे in the Singhbhum belt, okay, cheap labour from Jharkhand and Bihar is plenty. मतलब ये जो इन द सिग सिंगभम, ओके सिंघभम या बुम जो पढ़ना है आपको पढ़िए, बेल्ट में क्या है जो है ना, वो जो हिमालय के आसपास मेरे ख्याल से है, नॉर्थ एरिया में हमारे इंडिया के, वहाँ पर तो चीप है लेबर फ्रॉम झारखंड, झारखंड से और बिहार से बहुत ज़्यादा, इस प्लेंटी यानी प्लेंटी यानी बहुत ज़्यादा। सो ये भी एक है फैक्टर। फिर देखिए और उसके बाद देखिए मार्केट, ओके क्लोजनेस मतलब मार्केट वहां से कितना करीब है वो भी। The mini steel plants are located to urban centres. Okay, तो छोटे मोटे जो स्टील प्लांट्स होते हैं, मिनी ही है ना, राइट। प्लांट्स आर लोकेटेड, वो लोकेटेड होते हैं मतलब बनाए जाते हैं कहाँ पर, अर्बन सेंटर्स के करीब में। जैसे यहाँ पे रात, अच्छा ये क्या है पढ़ के दिखाया मैं और कमेंट करें। अब देखिए टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट, मतलब वहाँ पे टेक्नोलॉजी कितनी एडवांस है वो भी एक फैक्टर है। Once technology was available to produce steel from okay scrap iron, मतलब एक बार जब क्या होता है टेक्नोलॉजी अवेलेबल हो जाती है प्रोड्यूस करने के लिए स्टील फ्रॉम स्क्रैप आयरन, मतलब स्टील आयरन से स्टील निकालने के लिए, the mini steel plants were born. Okay, मतलब मिनी स्टील प्लांट पैदा होते हैं या बनाए जाते हैं, इस तरीके से आप लेते हैं। ये कंडीशनल सेंटेंस है, हम इसे डिटेल में देखेंगे। पॉलिसी सपोर्ट होना चाहिए वहाँ पे, ओके राइट, पॉलिसी है ना, राइट। लाइक एग्जांपल क्या है, Bokaro was set up to aid development of the backward region of Jharkhand. तो ये किस तरह की क्यों बनाया गया था, वाज सेटअप यानी ये फ्रेजल वर्ब है सेट का फर्स्ट फॉर्म और थर्ड फॉर्म एक ही होता है सेट। तो सेटअप यानी सेटअप किया गया था, स्टैब्लिश किया गया था, स्थापित किया गया था। टू एड यानी सहायता करने के लिए, हेल्प करने के लिए, development of the backward region मतलब बैकवर्ड रीजन किसका, झारखंड का। तो ये बोकारो वाज सेटअप, ओके, मतलब इसे स्थापित किया गया था किसके विकास के लिए, बैकवर्ड रीजन ऑफ झारखंड, यानी झारखंड के एक बैकवर्ड रीजन के लिए, पिछड़ा हुआ रीजन के लिए ये बोकारो सेटअप किया गया था। फिर इसके बाद देखिए अब यहाँ से एक ग्रेजुअल शिफ्ट की बात हो रही है यहाँ पे। The gradual shift towards coastal region okay region is to access the port facilities, मतलब द ग्रेजुअल शिफ्ट यानी जो आहिस्ता आहिस्ता जो शिफ्ट हुआ टुवर्ड्स कोस्टल रीजन की तरफ। कोस्टल रीजन क्या होता है आपको पता है, उड़ीसा के साइड का ये वाला आ, है ना, यहीं पे कोस्टल रीजन ही होते हैं वो। So region is to access, मतलब टू एक्सेस यानी पहुंच के लिए, पहुंच के लिए द पोर्ट फैसिलिटी, पोर्ट फैसिलिटीज के पहुंच के लिए हमने क्या करा, टुवर्ड्स ग्रेजुअल शिफ्ट हुआ कोस्टल रीजन की तरफ, for both import and export के पर्पजेस, मतलब दोनों के लिए, इंपोर्ट भी हम खरीदेंगे भी और बेचेंगे भी, बाहर भी जाएगा। Okay, as metallurgical coking coal is mostly imported. Okay, metallurgical यानी ऐसा जिसमें जो जो एक तरह की मतलब एक साइज होती है जिसमें आप प्यूरिफिकेशन मतलब मेटल का प्यूरिफिकेशन होता है और क्या कहेंगे आप उसका प्रोडक्शन वगैरह होता है, तो उससे जुड़ी हुई साइज को मेटलर्जिकल, ओके कॉकिंग कोल यानी कॉकिंग एक तरह से कन्वर्ट कर रहे हैं हम कोल को, उसे कहेंगे हम, इज मोस्टली इंपोर्टेड, मतलब बहुत ज़्यादा, मतलब ज़्यादा तौर पर इसे इम्पोर्ट ही किया जाता है। Proximity to ports is important, मतलब प्रॉक्सिमिटी यानी नजीक के निकटता पोर्ट्स की ज़रूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑल्सो साथ ही the per capita consumption of steel in India is low, और ये क्या है, पर कैपिटा कंजम्पशन भी हमारे ऑफ स्टील का, स्टील का क्या है इंडिया में लो है, एंड हेंस और इसी इसीलिए industries prefer to export their produce. Okay, तो इसीलिए इंडस्ट्रीज क्या प्रेफर करती है, क्या पसंद करती है, टू एक्सपोर्ट मतलब एक्सपोर्ट करना उनके प्रोड्यूस यानी जो भी वो चीज़ें बनाएंगे स्टील्स वगैरह से, उससे आयरन इंडस्ट्री में उसी को ये करेंगे। देखिए एक छोटा सा वीडियो था जिसमें हम थोड़ी बहुत इंग्लिश की समझ लिए और एक आंसर किस तरीके से लिखा जाता है वो लिए, पहले किस तरीके से इंट्रो या फिर किसी तरीके से डायरेक्ट ही क्वेश्चन आंसर स्टार्ट कर देते हम, वो वाली चीज़ें।
और ऐसी बहुत सारे वीडियो आने वाले हैं, तो आपको वीडियो को लाइक करना है और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसे लग रहे हैं। अगर अच्छे लग रहे हैं तो कमेंट में ज़रूर कमेंट करें, ओके। और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।